Hello everyone, welcome back to my channel. और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना, क्योंकि वीडियो शेयर करने के लिए आपके पास रीज़न है। I think आपको वो थंबनेल से मिल गया होगा। रीज़न ये है कि इस यूनिवर्सिटी में अगर आप b.ed करना चाहते हैं तो आपको ना तो कोई टीचिंग डिप्लोमा चाहिए जो कि दो साल का मांगना मांगती है, हर यूनिवर्सिटी मांगती है, ना ही आपको कोई टीचिंग एक्सपीरियंस चाहिए, ना ही आपको किसी स्कूल में अभी पढ़ाना ज़रूरी है। कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन के बेस पे आप यहाँ से b.ed कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम पूरी डिटेल जानेंगे, लेकिन अब मैंने आपको बताया है कि वीडियो शेयर क्यों करनी है, तो प्लीज़ आप जितने भी ग्रुप्स में कनेक्टेड हैं इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि मोस्टली कैंडिडेट्स के पास टीचिंग डिप्लोमा नहीं होता है और वो सिर्फ बीए होते हैं या एमए हो, एमए होते हैं और वर्किंग होते हैं और b.ed करना चाहते हैं डिस्टेंस मोड से। तो I think ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। अब हम बात करते हैं यहाँ से जो आपका b.ed का प्रोग्राम है, मैक्सिमम यहाँ पे टाइम नहीं दिया है आपको, मिनिमम ही बताया है। मिनिमम मैक्सिमम जो भी है यही है दो साल। तो दो साल बिल्कुल माइंड में बिठा के रखना। इससे पहले मैंने जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ के बारे में आपको बताया है वो मिनिमम दो साल, मैक्सिमम पाँच साल, लेकिन यहाँ दो साल मतलब दो साल है, ठीक है। ये डीमेरिट कह सकते हो <laughs> इसको, चलो कोई नहीं। उसके बाद हमारा है ये जो है डिस्टेंस मोड पे है और 2024 का है। यहाँ पर ये दिया है कुछ, मैं समझा देती हूँ, सारी पॉलिसीज़ को चेक कर लेना। अगर आप एलिजिबल हो तो ही अप्लाई करना, एलिजिबल तो होगे ही आप लोग, है ना। तो एलिजिबिलिटी ये है कि आपके बीए में या एमए में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और एमए उस कैटेगरी में आपने सोशल साइंस में, साइंस में या ह्यूमैनिटी में की हुई होनी चाहिए। एमए फिफ्टी परसेंट मार्क्स में आपका हो जाएगा। और अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं like S C, S T, O B C वगैरह, तो आपका फोर्टी फाइव परसेंट पे हो जाएगा, ठीक है। हो जाएगा इन द सेंस कि आप अप्लाई कर सकते हैं और जब भी मेरिट आएगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगी। मेरिट आपकी बनेगी यूजी के बेस पे, ठीक है, ग्रेजुएशन है उसके बेस पे आपकी जो है मेरिट बनेगी। और इसके बाद अगर आपने एमए नहीं किया है या फिर आपने आ, मतलब ग्रेजुएशन नहीं किया है और उसी टाइप से हम जैसे मा, आ, करते हैं आ, टेक, आ, वो करते हैं हम लोग लाइक बैचलर्स इन इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी विद स्पेशलाइजेशन इन साइंस और मैथमेटिक्स, तो अगर आपने ऐसा कुछ किया है तो उसमें आपको फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा कुछ उसके इक्विवेलेंट कुछ हो, ठीक है। वैसे मोस्टली जो वीडियो देख रहे हैं वो एम ए बी ए वाले होंगे मुझे जहाँ तक लगता है।
यहाँ पे जो डेट है वो तेईस तारीख से स्टार्ट हो चुकी है फॉर्म भरना और तेईस तारीख आज ही है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रही हूँ साइट का, तो आप साइट विजिट कर सकते हैं। लास्ट डेट आपकी नौ फरवरी है, तो इसलिए वीडियो को शेयर कर देना और फटाफट से फॉर्म भर देना आप लोग, ठीक है। और मोड ऑफ सिलेक्शन मेरिट बनेगी, मैंने ये आपको बता दिया है। और इसके अलावा ये सबमिशन के लिए स्टेप दिए हुए हैं, स्टेप आप लोग देख सकते हो। वीडियो को मैं टेलीग्राम सॉरी पीडीएफ को मैं टेलीग्राम ग्रुप पे अपलोड कर दूंगी। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है Colours Of Education, ठीक है। और यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो डेढ़ सौ रुपये है, including fifty rupees as I T fee and processing fee of two fifty, यानी टोटल आपके चार सौ रुपये आपको देने हैं। और अपनी हार्ड कॉपी संभाल के रखना है एप्लीकेशन फॉर्म की, क्योंकि जब आप काउंसलिंग के लिए जाते हैं तो आपको वो ज़रूरी चाहिए होता है। और इसके अलावा आप इन्होंने लिखा है कि the candidate after submitting their online application form need to note to submit hard copy and and must keep hard copy of the application form with them for reference, ठीक है, आगे के लिए। फॉर डिपोजिशन एंड फ़ी री क्या लिखा है, एक सेकेंड, एक मिनट, हाँ, reconciliation shall be treated as form submission, ठीक है। तो वो आपको संभाल के रखना है, वो उससे आपके पास प्रूफ होगा कि हाँ आपका जो फॉर्म है एक तरीके से सबमिट हो गया। अपने अपने आगे उसके लिए भी रख सकते हो, और इवन आपका जो काउंसलिंग होता है तो उसके लिए वो चाहिए होता है। देन उसके बाद हमारा है एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पे है the candidate must check the fee status, तो अपना फ़ीस स्टेटस वगैरह चेक कर लेना, भैया कट हो गई है कि नहीं हुई है, पेंडिंग तो शो नहीं हो रही है, आपका फॉर्म भर गया है नहीं भर गया, ये इसकी क्या जिम्मेदारी आपकी स्वयं की है, ठीक है। यात्री अपने फॉर्म की स्वयं जिम्मेदार है, समथिंग लाइक दैट। और number of seats for our programme at various campuses, other detail जो भी है आपको सीट्स का नहीं बताया है इन्होंने, एडमिशन पॉलिसी एंड रिलेवेंट जो भी है इनका, तो आप इसके वेबसाइट पे, वेबसाइट पे मुझे नहीं मिला है, मैंने चेक किया है। बाकी मैं कल कॉल करती हूँ और आई थिंक मैं कॉल तभी करूँगी, आप मुझे कुछ कमेंट जो आपके डाउट है वो मुझे सेंड कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, तो आपके मैं डाउट इकट्ठे करके मैं मेल कर दूँगी या पूछ लूँगी, या आपको खुद कंफर्टेबल लगता है तो आप ये दिए गए नंबर पे, गिवन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि आपको मेरे थ्रू जाना है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि I don't know कि आपके डाउट्स क्या हैं, आपके डाउट्स कुछ अलग निकल के आए हैं जो शायद मैंने इस वीडियो में ना बताए हों। तो बस इतनी सी वीडियो थी। और हाँ, फ़ीस की अब मैं बताती हूँ यहाँ पे फ़ीस कितनी है। तो आपकी जो यहाँ पे फ़ीस है वो है तीस हज़ार, पंद्रह हज़ार एक साल की, पंद्रह हज़ार एक साल की। और आपके यहाँ पे चलता है सेमेस्टर वाला सिस्टम, आपके चार सेमेस्टर होंगे, ठीक है। यहाँ पे सेमेस्टर का हिसाब किताब है, ठीक है। तो होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे, होप ये वीडियो आप शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और नए हो तो सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे जो भी काउंसलिंग लिस्ट वगैरह आएगी मैं आपको सारी अपडेट देने वाली हूँ आगे। So don't forget to like, don't forget to share and don't forget to subscribe. Thank you.